omshanti. तेरह अगस्त के ईश्वर धन्यवाद का स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि ब्राह्मण जन्म की जन्म पत्री को जान, सदा खुशी में रहने वाले श्रेष्ठ भाग्यवान भवा। ब्राह्मण जन्म की जन्म पत्री में क्या है, हमें पता चल गया कि हमारा भाग्य कैसे बनने वाला है, आगे फ्यूचर कैसा है। इस दुनिया में, इस जन्म में जो ब्राह्मण नहीं बने हैं, जो ब्रह्मज्ञानी नहीं बने हैं, उनको पता है कि वो कितने सुख में और कितने दुख में हैं। और जो ब्राह्मण बन चुके हैं उनको पता है कि उनकी चढ़ती कला है, वो आगे बढ़ते जा रहे हैं और परमात्मा के ज्ञान, गाइडेंस और परमात्मा की याद से उनको खुशियाँ उनको मिलती जा रही हैं। तो ब्राह्मण जन्म की जन्म पत्री को हम जान चुके हैं। तो ब्राह्मण जीवन नया जीवन है। ब्राह्मण आदि में देवी देवता है और अभी भी के है। ब्राह्मण आदि में जो ब्राह्मण आत्मा आती है, त्रिकालदर्शी परमात्मा, तीनों कालों की बातें कर रहे हैं अभी। ब्राह्मण आदि में, आदि means beginning of the cycle, Satyug Treta में देवी देवता है और अभी क्या है, जब पूरा चक्र पूरा कर दिया, अभी फिर से बी के बन गया, ब्रह्म कुमार या ब्रह्म कुमारी बन गए। ब्राह्मणों की जन्म पत्री में तीनों ही काल अच्छे से अच्छा है। कैसे? सतयुग त्रेता देवता हो गए, फिर हम राजा रानी हुए, पुजारी हुए, लेकिन धर्म अलग हो गया, राज्य अलग हो गया द्वापर में, कलयुग में, और फिर जैसे ही कलयुग के अंत के समय में आए फिर से हम ब्राह्मण बन गए। तो तीनों के तीनों काल हमारे बहुत ही श्रेष्ठ हैं। तो ब्राह्मण कहते हैं जो हुआ वह भी अच्छा, और जो हो रहा है वो और अच्छा, और जो होने वाला है वह बहुत बहुत अच्छा। ब्राह्मण जीवन की जन्मपत्री सदा ही अच्छी है, गारंटी है। क्या चीज़ की गारंटी है? कि हम सतयुग में जाएंगे, परमात्मा के साथ हम शरीर छोड़ करके वापस परम धाम लौटेंगे, साथ, अकेले नहीं। तो सदा इसी खुशी में रहो कि स्वयं भाग्य विधाता बाप ने भाग्य की श्रेष्ठ रेखा खींच दी, अपना बना लिया। कहते हैं ना कि माथे की रेखाएं देखो इसी कैसी हैं। तो परमात्मा कहते हैं मैं तुम्हें ज्ञान दे करके तुम्हारे भाग्य की रेखा खींच देता हूँ मैं। तो आप देखें ब्राह्मणों के माथे पर तीन रेखाएं होती हैं, तो क्या हो गया इसमें? तीनों रेखाओं में बहुत सारे राज हैं और बीच में क्या होता है? बिंदु होता है, तीसरा नेत्र होता है, तीन लोकों का ज्ञान होता है यहाँ पर, तीन लोकों का ज्ञान से तीन धारियां हो गई है ना। फिर उसके बाद में त्रिकालदर्शी भी हो गया, तीनों काल में है ना, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर। तो बहुत सारा ज्ञान रहस्य समझा जा सकता है इसके अंदर। तो परमात्मा इसलिए कह रहे हैं कि भाग्य विधाता बाप ने भाग्य की श्रेष्ठ रेखा खींच दी, अपना बना लिया। omshanti.